बसंत ऋतु आने वाली है। आने वाली इस बसंत ऋतु के लिए हम बहुत सारी तैयारियाँ करते हैं। घर द्वार में खान पान में, आने जाने का सब इंतज़ाम करते हैं। पर आपने तो जनाब अपने बालकनी में इतना सुंदर पौधे लगा के रखे हुए हैं, इसके लिए कुछ इंतज़ाम किया है नहीं ना? और आप क्या मुस्कुरा रहे हैं? आपने भी तो अपने टेरेस गार्डन को इसी तरह से छोड़ा हुआ है और आपने अपने बैकयार्ड को। तो चलिए ऐसा करते हैं कि हम सब मिलजुल के बसंत ऋतु के आगमन की तैयारी करते हैं।
हाय, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। हमारे हर रोज़ के काम का एक हिस्सा है ये मेरी गार्डनिंग। आप सबको मालूम है कि जितना गार्डनिंग का काम होता है मैं खुद अपने हाथ से करती हूँ, पौधे लाने लगाने मिट्टी से हर एक चीज़। तो ये मेरी ज़िंदगी का एक हिस्सा ही तो है जो मैं डेली का अपना वर्क रूटीन वर्क करती हूँ उसका। तो अब जैसे मौसम चेंज हुआ है ना, तो ऐसे मौसम में हम सबको अपने अपने जो प्लांट्स, जिन्होंने भी अपने अपने घर में प्लांट लगा के रखा है या गार्डन छोटा छोटा बनाया हुआ है, तो उनको उस प्लांट्स के प्लेस को चेंज करने की ज़रूरत होती है। और कुछ और डेकोरेटिव आइटम्स भी मुझे बनाने हैं, diy करना है गार्डन के लिए। और कुछ कुछ चेंजेस मैंने अभी शुरू कर दिया है। जैसे यहाँ पे वो मैंने कैनोपी लगाया था, अभी नीचे से तो सारा हटा दिया, अभी कैनोपी भी आज मैं अभी उतारूंगी थोड़ी देर में। और उससे पहले मैंने जो प्लांट्स यहाँ पे लगाए थे उनका ये देखिए कि यहाँ पे मैंने ला करके रख दिया है, एक ब्लॉक बना दिया है। तो इसी तरीके से छोटे छोटे ब्लॉक्स बना करके जो प्लांटर ख़राब हो गए हैं उनको उतारना है, उन्हें पेंट करना है और आने वाले सीज़न के लिए प्लांट्स लगाने के लिए गमलों को तैयार करना है। तो आज की शुरुआत मेरी इन्हीं सारे चीज़ों से होने वाली है। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आप सब देखते रहिएगा और देखिएगा, बताइएगा कि फ़िलहाल एक नज़र आप सब खुद ही डाल लें। अभी ये तो चेंज किया है, थोड़े से और गमले वगैरह उतारूंगी, लाऊंगी, उनको पेंट वेंट करूंगी, तो आप सबसे ज़रूर मैं शेयर करूंगी। तो आप सब बने रहिएगा पूरे <laughs> वीडियो में, और वीडियो पसंद आएगा तो इसे लाइक कर दीजिएगा। मैं अभी कह देती हूँ, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर वीडियो पसंद आता है, आप चाहें तो अपने सगी संबंधियों से, दोस्तों से शेयर कर सकते हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए बाकी का काम जो है वो सारा काम हम अब शुरू करते हैं।
फ़िलहाल तो अभी तक इतना ही चेंज किया है कि यहाँ पे एक ब्लॉक बना दिया है बोट प्लांटर में, सेंसिवेरिया है और स्पाइडर प्लांट लगा करके, और उसके सराउंडिंग में बीच में सेंटर में मैंने एक पाम ट्री रख दिया, एक महात्मा ड्रेसिना रख दिया था। कॉर्नर अभी यहाँ से चेंज नहीं किया है।
ये तो टेरेस गार्डन की बात हो गई, लेकिन अगर छोटी सी बालकनी है और थोड़ी सी धूप हवा आती है तो इस तरह का स्टैंड लेकर के आप बहुत अच्छा सा डेकोरेशन कर सकते हैं अपनी छोटी सी बालकनी का मल्टीपल प्लांट्स लगा कर कर।
और कुछ और diy भी करना है जो मैंने कल रात वाला किया था, आप सबने उसे बहुत पसंद किया है और आज भी कुछ और साथ में करना है।
तो चलिए बस अब नीचे मैं जाती हूँ, कपड़े उपड़े चेंज करूँगी, फिर काम में लग जाती हूँ मैं।
अब शायद तो जैसे जैसे समय मिलता जा रहा था वैसे वैसे मैं काम कर रही थी। अब एक एक गमला मैंने उठा करके उधर रखना शुरू किया तो एक माइंड में मेरे आया कि जो बड़े धूप वाले प्लांट्स हैं जिनको अभी धूप चाहिए उन्हें यहाँ पे लाके सर्कल बना देती हूँ। पहले उधर ब्लॉक बनाया था और अब मैं सर्कल बनाने लगी थी। तो जितने सबसे बड़े बड़े ये वाले पेड़ हैं, चंपा नाग चंपा के हैं, तो बड़े बड़े जो गमले होते हैं ना उसको उठाने का एक ट्रिक होता है। देख रहे हैं आप कैसे मैं आ, प्लांट के बीच में जो नीचे रूट वाला पोर्शन है वहाँ पे मैंने हाथ लगा के उठाया है, वरना इतने बड़े भारी भारी गमले जो एक एक गमले कम से कम पचास किलो के होंगे, इतने बड़े बड़े पेड़ हैं, उन्हें उठाना इतना आसान नहीं है। <laughs> मेरे जैसी सिक्सटी इयर्स की फीमेल के लिए डांट बहुत पड़ती है मुझे, कमर लचक जाएगी, कमर में चोट आ जाएगी, थोड़ा सा इस उम्र में अपने आप को बचा के रखो, हर रोज़ बस यही मैं सुनती रहती हूँ। फिर भी मैं काम से अब कहाँ भागती हूँ, मुझे खुद से करना है तो करना है। इसके लिए भी डांट पड़ती है कि माली अफोर्ड कर सकती हो तो रख लो। मैंने कहा क्यों, मैं अपने हाथ से करूँगी। देखा ये वाला ट्रिक होता है। अब इतने इतने बड़े पेड़ को ऐसे नीचे गमले से अगर आप उठाएंगे तो कमर पे ज़्यादा ज़ोर पड़ेगा और हाथों पे भी बहुत ज़्यादा ज़ोर पड़ता है। अब यहाँ पे रख दिया मैंने ये सात तरीके, सात रंग के मेरे ये चंपा हैं, उनको यहाँ पे रख करके मैंने पूरे अच्छे से इसकी क्लीनिंग वगैरह कर दी। और जहाँ से ये वाले बड़े वाले पेड़ उठाए थे ना, वो एक्चुअली छज्जा है, बालकनी है नीचे उसके ऊपर, तो आ, मुझे वहाँ से थोड़े भारी प्लांट्स को वैसे भी हटाना था, अभी सर्दियों की वजह से वहाँ रख दिया था। अब ये देखिए कि यहाँ पे मैंने ये वाला पोर्शन अच्छे से क्लीन कर दिया है और छोटे वाले जो फूलों वाले गमले थे, प्लांट थे, वो इस रो में रख दिया है। तो बहुत अच्छे से ये वाला पोर्शन मेरा नीट एंड क्लीन हो गया।
मैं आप सबसे कहती रहती हूँ ना कि 26 जनवरी की परेड की तैयारी चल रही है, तो टुकड़ियाँ वेस्ट दिल्ली से ही जाती हैं, कैंटोनमेंट एरिया है ना वो। तो आज मैं पाँच मिनट दस मिनट तकरीबन लेट हो गई थी, मतलब साढ़े पाँच बज गए थे। और जैसे ही मैं निकली तो इस तरह के इस टुकड़ियों के साथ साथ मुझे चलना पड़ा। अगर मैं यही सवा पाँच बजे निकल जाती ना तो आराम से निकल जाती हूँ। जैसे ही पाँच दस मिनट लेट हो जाता है, साढ़े अगर पाँच बज जाते हैं तो ये सारी टुकड़ियाँ निकलती हैं और वो जाती हैं इंडिया गेट तक परेड की प्रैक्टिस के लिए। तो आज मैं <laughs> इस ऊँट की सवारी के <laughs> टुकड़ी में फंस गई और इनके साथ साथ धीरे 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 मुझे चलते रहना पड़ा। और इसी तरीके से अगर दो तीन टुकड़ियाँ एक साथ जा रही होती हैं तो भैया लंबे जाम में हम फंस जाते हैं, या फिर हमें बहुत धीरे धीरे गाड़ी ड्राइव करनी होती है। और ये कोई रा, रात का दृश्य नहीं है, ये सुबह सुबह साढ़े पाँच बजे की बात कर रही हूँ मैं, पर अच्छा लग रहा था इनके साथ साथ चलना मुझे।
किचन ना हर घर का एक important जगह होती है, इसे व्यवस्थित रखना ही चाहिए, बिल्कुल organise रखना चाहिए। अब ये देखिए कि किचन में रोज़ organise करके जाती हूँ, फिर जो हमारी कुक हैं वो आती हैं, वो अपने हिसाब से किचन को पूरा अस्त व्यस्त करके रख जाती हैं। कप हैं हम लोग दोनों, मैं और कमल चाय पीते हैं तो दो दो पेयर वाले ही कप हैं। अब इसे मैं अलग अलग पेयर के साथ लगा के जाती हूँ। मैं जब ऑफिस से आती हूँ तो देखती हूँ एक कप यहाँ लगा हुआ है, एक दूसरा कप वहाँ लगा हुआ है। <laughs> तो ऐसे ही उनका काम होता है। मैंने प्लांट भी लगा दिया है इस कॉर्नर में, और ये जो कॉर्नर में गैस पाइप है ना, इसे मुझे हाइड करना था। मैं हर रोज़ इसे एक यहाँ ढंग से हाइड करके, इसे ढक करके किसी चीज़ से रख के जाती हूँ। जब तक आती हूँ तब तक वो बिल्कुल अपने आप में उसका बदलाव हो चुका होता है। अब किचन का काम ख़त्म किया, उतनी देर में कमल भी आ गए थे अपने ऑफिस के काम से फारिग होकर के, तो अब खाना वाना गर्म करना था। जब बालकनी में मैं आई तो समेटने के लिए सामान, तो मैंने देखा कि धूप हो रही है, तो मशीन खोल के देखा, पूरी मशीन भरी हुई थी, इतने सारे कपड़े भरे हुए थे। और बस मैंने कहा कि चलो मशीन ही लगा देती हूँ। हालांकि इसमें वुलन कपड़े नहीं होते हैं, वुलन कपड़े, वुलन बेडशीट वगैरह जो है वो मैं अपने हाथ से बाल्टी में सर्फ डाल के ही धोती हूँ या इजी से धोती हूँ मैं। अब मैले कपड़े निकलते हैं, उन्हें धोना भी तो पड़ेगा। अब ये देखिए ना, तीन दिन हो गए मुझे कुछ diy कर रही हूँ आप सभी के लिए। अब वो फेविकॉल से कोई चीज़ चिपकाओ तो वो सर्दी में सूखता ही नहीं है। आज थर्ड डे है, अब धूप निकली है तो यहाँ ला करके रखा है, वही मैं चेक कर रही थी कि कुछ सूख रहा है कि नहीं। एक पार्ट तो इसका सूख रहा है, दूसरे पार्ट को उलट पलट के कपड़े की तरह मुझे उसे सुखाना पड़ रहा है। अब ये सूखे तो इसका जो नेक्स्ट स्टेप है वो मैं करूँ। अब सूख जाए आज, शायद मुझे लगता है कि आज उलट पलट बहुत किया है ऑफिस से आने के बाद से, तो आज ये ज़रूर ड्राई हो जाएगा। फिर आगे के इसके ऊपर जो काम करना होगा वो किया जाएगा। और फ़िलहाल तो काम अंदर से मुझे पुकार रहा है, आ जाओ आ जाओ सरिता, मुझे करो।
देखिए अभी सारा काम जो है थोड़ा सा निपटा के फिर वही सूखने वाली बात हो जाती है। अभी लाइट वाइट ऑफ करके वहीं नीचे बैठ के काम कर रही थी मैं। जब बहुत ज़्यादा थक गई तो फिर मैं उठ के आ गई हूँ, और जब आके बैठी तो मैंने घड़ी देखा, देखिए दस बजकर चार मिनट हो गए हैं। तो थकावट तो होनी थी ना, सुबह तीन साढ़े तीन बजे का उठा हुआ बंदा। बस काम छोटे मोटे छोटे मोटे आते रहते हैं और लगे रहते हैं। बिल्कुल ऑफिस से आने के बाद आज रेस्ट नहीं किया मैंने। मैंने कहा कि ये diy थोड़ा ड्राई हो जाए, फिर कपड़े वगैरह वो सब सारा कुछ करते करते ऐसे ही हो गया था। आप सभी कहते होंगे कि मतलब डेली रूटीन का ही, हमारे एक साथी ने एक बार लिखा भी था कमेंट में कि सरिता आप डेली रूटीन का ही काम दिखाती रहती हैं। अब उस दिन से मेरे ऐसा जुनून हो गया है, मुझे लग रहा था कि नहीं कुछ मैं अलग करके हर रोज़ ही दूँ, लेकिन हर रोज़ diy, हर रोज़ बहुत सारा कोई स्पेशल काम हो नहीं पाता है, निकल ही नहीं पाता है। तो इसलिए
लेकिन फिर भी तीन दिन से मैं लगी हुई हूँ इसी में। तो कल के वीडियो में आप इसे देख सकते हैं। अब आज के वीडियो का समापन मैं यहीं पे करती हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगा है, अगर आप सब में वाकई इंतज़ार कर रहे थे कि सरिता का दो दिन से वीडियो नहीं आ रहा है, तो उस इंतज़ार की घड़ी अभी ख़त्म हुई है। मैं आपका सामने कल फिर से आऊँगी, जो diy किया है वो सारा कुछ ले करके। तब तक अगर वीडियो में कुछ भी पसंद आया है तो इसे लाइक कर दीजिएगा और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। <laughs> कल मिलते हैं। Good night, bye bye.